असलाम अलेकूम वीरन वीनियो आज दिन बहुत सोना सी ते मैं के चलो सेर का रही है जा के बार ते आज मैं की पकाया सी आज मैं पकाया सी लैम कड़ाई नाल मैं डे सोने सोने फुलके बढ़ाई सन मेरी अम्मी भी बढ़ा दियों दिसनला बख्षे ते रोण लाग पेना किस पिटा गे से लियांदे नाल चाशा पीन वसते हिना जी वी उत्थे सन उनना ने किया आजाओ आजाओ चाँ पीलो तुसी भी आके थे मैं क्या होता नहूर कोई काम हनी बस ऐसे कम अगर चड़िया रहो है ते उत्थे फिर आवे खो हिना जी ने की लिया नाश्ता लिया कप पंच चकर लाए पिटी शिती की ती मेरे अबू कहांदे हूं देने पुतर सुरी सुरी खिती करी और दाड़ शोड लाया कर एक्सरसाइस करी आकर बावां इंच उत्टे ठले करीा करीआ कर चंगी तरह वर्जश किया करी अ कऱिया कर जा के वार चे बर मैं कि ए अच्छा हास एना नवां दे परे सुन ते मैं मैं आके बाय गी मैंक है तुसी मिन्हीं ये थे बला लेया मेरे ुपीर ढोपß जी पीर इनुपर और ये ता नूँ क्यों निकद्रे सखात उसी कार क्यों नी टिक क्या भासव आके देञे अ है ते बस फिर मैं आगई इनना देना ते मैं के चलो हुन एद गयाने दो में चाशा लेंड ते आ गया फिर अब एको हैं इंतजार कर रहे थे एक और फ्रेंड का उसने आना था तो वो अभी आई नहीं थी और ये लोग बैठ के लगी में थी यहां फिर चलिया गया फिर जो उत्थे जागे फिर नहीं अभी को ही ना जी ने लिया बर्गर पाणी दा गलास मेरे वास थे ते कौफी शोफी ते अभी को जिनी चिनी सी हैंने सारी खूल खूल के हैं एदे चपाली मुड़के केंदी में को गलत काप पा गया दूजी सिलिन केंदी 13 सी मैंने ये लिया था लाटे उसके बाद फिर रसी उत्थो निकल आये थे मैं थे नहीं जी वाड़के मार्क स्पेंसर चागे मैं क्या चलावे किये कोई चीजा सेलते लगी आने कोई नूडला शूडला सेलते लगी आने लैज यो ही जाके बढ़ा लिए पर सानो कुश नहीं लपिया फिर घार आई तो मेरे हस्बंड लेके आये थे मीट ते सबजी शबजी सारा कुश जो मैंने पकाना था वे को मैं फट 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 गोश्टे चडावा तो ये गोश्ट मैंने डाला इसमें प्याज डाला इसमें मैंने जिंजर गारलिक टमाटर और ये देखें लाल मच्चें सूट दी पिर इसमें मैंने सूट दिया नमक इस तरह से फिर मैंने इसमें हल्दी डाल दी इस तरह से तो सब क्या मैं गोश्ट संभाल लूं बाकी का ये लैम और ये बॉनलेस चिकन थी मैं क्या हाथ नाई लावा गोश्ट नू फिर तोने पैने पर किते हाथ लायां गुजारां देवेखो मैं सारे पैकेट इदेच गोश्ट पाके तो मैं सारे फ्लैट करके ना इस तरह राखने नहीं तो तरह गोश्ट बड़ा सोना डीफ्रोस्ट हो जाएगा तो मैं हमेशा और फ्रीजर वेचवी जिर ले तो इसी गोश्ट फिर अपना राख देओ ना ओबड़ा सोना फ्लैट ओदिच रख्या जान दा फ्रीजर विच भी ज्यादा जगा नहीं लेंदा तो ऐसी थाई दा बोनलेस पूरे-पूरे फ्लिट संड एवी मैं चार-चार फ्लिट एक बैक्च करके उसको थापड़ थूपड़ के फ्लैट करके यह सारा गोश्ट मैंने ऐसे फ्लैट करके रख लिया था क्योंकि बार-बार टाइम नहीं दा गोश्ट ले आन दा और एक और बात तड़ एवे खो फ्रीजर चिकिड़ा सुना रखिया गया तड़ अस्वाल बार बार आन दा है कि इंग्लेंड में हलाल गोश्ट मिलता है जी जरूर इंग्लेंड चुकी मैं कहनी है कोई काफते भी हलाल गोश्ट मिल जान दा है यह थे प्रॉपर सेटिफिकेट लग गें देने तो यहां हलाल गोश्ट मिलता है और पूरा सही हलाल गोश्ट यहां मैं आटा गूंद रही हूं देखें मैंने तुसी मेरा अंदाजा वेखो जितना पानी मैंने इसमें डाला था बोतल देवेच जिनना पानी मैं पाया से आटा गूनण मासते वो सारा इस आटे में इस्तमाल हो गया आखरी कत्रा भी आपने पानी डाल के वरड़ेवरडे से टेल ले इस तरह बना लेना ये देखें वरड़ेवरडे से टेले पुले-पुले हाथों से बनाए जो फर्स टाइम आटा गूनना सीख रहे हैं और फिर जब आप को लगे के सारे टेलो टेले बन गए हैं तो फिर पिर आपने उसको पकड़ के चंगी तरह एक वर डासा टेला बनाके देखें सारा पंढ़ा सोना सा उसी आटे के साथ साफ करके इसको पाणी वना हाथ लगाके मुख्य दे के इसको तो आपने इसको न इस तरह पासे कर देना है ठीक है फिर मैं के चले मैं सलाओ बढालो हाई म मैं दसा मिनों लब्यान मिनों नेल कटरनी लब्या है ते मेरे नों कटरन वाले साथ मिनों वड़े नाखुन पसांद नहीं कुकिंग करन लग गया है यहां जवी ओन नेल कटरनी लब्या ते मैं बुरान इसन कोफते मैं कहां जिनने किसे ने मेरे नों वेखे उनना ने कहना है कि हाई हाई ऐसे ना खुनों से खाना बना रही हैं हो ना लबे ते मैं जा के नियल पॉलिश ला ली मैं क्या कम असकम तुसी ते सुकूनल रेसिपी बेखोगे न नहीं तो मेरे पिछे पैज हो गए है तो ये देखें मैंने क्यूकंबर, टमाटर और प्यास और ये है चकंदर, हाई चकंदर, मेरी पुपो अला जना नसीब करे वो ना चकंदर गोश्ट बड़ा मज़ेदार पकाती होती थी किसे दिन पकावांगी चकंदर गोश्ट और वो रेसिपी मैंने लिख ली थी मैं बहुत चोटी सा पर मैं रेसिपी लेख लेए से हो तो मुल्तान में बनाई थी और मेरी वो जो पुपो थी अला जने नसीब करें नाम था शेहजादी तो बड़े सुने खाने पकान देसन ओते हांडी चे डोई हला देन देसन तो बस ये देखें फिर आप दीने दे पते ये जो बोड़ है ना ये सर्विंग बोड़ है इन जी छोके सिर्च मारी हो सर्विंग भाय है इसके उपर ही सर्व करना ठीक है तो फिर ऐसा डगोश्ट गाल गया वेखो मैं पाणी किनना थोड़ा पाया सी पता नहीं हांडी दे विच्चोई इनना पाणी कि तो पैदा हो गया पर फिर इनमें रख्या खुले पांड़िच क्योंकि मैंने इसको बू मैंना नहीं पांदी तो सुखी मेती डाली ये है गरम मसाला और काली मर्चे ये इसके उपर डाल दी हुन टाइम में को थोड़ा सी ना मैं जल्दी एहांडी बनाई मैं इनना को ये नू क्या कहते हैं लाव एंड केर नहीं इसको दे सकी पर सोनी बाण गई सी तो ये फिर इ मैंने हरी मर्चे और अदरक इस तरह से लंबी-Lंबी काटके बरीट बरीट हैं माच सामर की तो बस इसतरह से मैं इसमें डाल दिये तो फिसके उपर मैंने दे दिया टकना ताकि इसको जो है ना सोना साधाम लाग जाए ठीक है और ये देखें पिर लेमन नहीं थी तो में ह् तरह रख और बाकिस के उपर मैंने निम्बू नुचोड दिया सारा कितना वदिया हमारा जो है वो बना है सैलिड तो यहां पे मैं बना रही हूं पेड़े रोटी बनाने के लिए और देखें पहले से बना लिये थे इस तरह से रोटी हमारी बड़ी अच्छी बनेंगी अभी आप देखें इसको हमने इस तरह से तवा हमारा बड़ा तत्ता गरम हुआ था डाला देखें दूसरी तरफ कितनी जबरदर्स्त हमारी रोटी जो है वो फूल रही है तो यह देखें ऐवना जड़ा रोटी रखन वाला एम इनो हिना जी ने एक देने देचे पता नहीं की पे जैसे रोटी पे जी एसमें वापस ही नहीं कीता इसमें अब इस तरह से हम रोटी यां डाल के रख रहे हैं देखें जिप इसकी बंद भी कर दें तो यह बड़ा इसमें गरम रहता है और यह हमारा सैलेड देखें कितना जबरदस्त लग रहा है इसको इसी तरह टेबल पे आप सर्व कर सकते हैं तो देखें हमारी कड़ाई कितनी जबरदस्त बनी है साथ गरम गरम रोटियां बनी है इसके और साथ हमारा जो है सैलेड वो जबरदस्त सा सैलेड बन गया वेखो जी फर किड़ी वद्दिया बन गई लैम कड़ाई तो मैंने का चलें अपने को नब खाना दे दू हैं पुख लाग गई होगी इन्हों वैसे खाने में ना कभी तंग नहीं किया कदी नहीं किया कि खाना लेट हो गया या टाइम से नहीं बना तो मैं खाना बना कि ना बच्चे तो फिर काम पे या बाहर इदर उदर तो मैं कर चलें इनको खाना दे आयान बैठावा था अपने डैडी के साथ तो मैंका चलें उधर ही बैठके ये खाना खा लेंगे ते बस ऐही उन्दाए के खाना जड़ाए ना माँ पकान दीए और बच्चों की महबत में पकाती है हस्बंड के प्यार में पकाती है ताके वो खाएं और खुश हो जाएं ते बस फिर बरतन शर्तन तो के सफाई सफोईकार के सब्ड़ा दिन जड़ायो मुक गया ते इन्शालला फिर तानों मिलांगे नेक्स्ट व्लॉग दे विच आई होप के आज की रेसिपीज और आज का व्लॉग आपको अच्छा लगा होगा और द्वाव में याद रखें हो के जी आल्ला हाफेज